Hello everyone, welcome back to my channel education hub. Today we are going to read and understand unit 8 lesson name the tiger and the mosquito. अब हैं सियाटे English of class first. Let's start. The tiger and the mosquito. A tiger was dawzing under a tree. इपर एक जो टाइगर था वो dawzing मतलब होता है उबासी लेना या फिर जब हमें नीद आती तो हम कैसे उबासी लेते हैं तो जो एक टाइगर था ये ये पेड़ के नीचे बैठके उबासी ले रहा था mosquito came buzzing by तभी एक मच्छर आता है और वो बज करके आवास करता है आप लोगोने मच्छर की आवास सुनी ना तो बज करके आवास करता है the tiger said hey mosquito go away तो tiger जोता है वो कहता है कि mosquito तुम यहां से चले जा तो mosquito said why should I go away I am not afraid of you तो जो मौस्कीटो को कहता है कि मैं क्यों चले जाओ मैं तो तुम से नहीं डरता अफ्रेड मतलब होता है डरना the tiger was angry the tiger उता हुसको बहुत गुस्सा आ जाता है he hit out with his paw वो क्या करता है अपने पंजे से उस मच्छर को हिट करने की कोशिश करता है हिट मतलब मारना पॉ मतलब पंजा दर मौस्कीटो फ्लीव उफ तो जो मच्छर होता है वह उड़ जाता है दब पॉस्ट्रक ही सुन चीक और जैसे मच्छर को मारने के लिए अपने पंजे चलाता है वह उसके चीक पे लग जाते उसकी गालों पे चीक मतलब गाल खुद के गालों पे लग जाते दब ब्लो स्क्रैब्ड इस चीक और तभी उसके जो गाले उस पे स्क्रैच आ जाते है इट बिगन टू ब्लीड और वहां से खून निकलना शुरू हो जाता है दो मौस्कीटो बॉस्ट अब और जो मौस्कीटो थे वह दुबार से कि विज वाली जाता है इस टाइम तू ही एंसेल्फ और इस बार फिर से वह अपने आपको हर्ट कर लेता है ताइगर वह बहुत जादा है यह जाता है दो मौस्कीटो कंटीनियू टू बश्ट अर जो मच्छर होता है वह बार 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 उसके कान में आकर विज विज करके साउंट कर होता रहता है आप लोगों ने सुनी है ना मच्छर की आवाद टाइगर गौट अप एंड कोईटली वॉग डवे फिर क्या गरते बिचार जो टाइगर होता है वह उटता है और वहां से बिलकुल चुप चाप जाने लगता है कोईटली मतलब बिलकुल चुप चाप या शा है कि कभी भी हमें खुद पर इतना गर्व नहीं करना चाहिए मेरे दोस्त सभी अप सब की कुछ नकुछ खाशियत होती है और सब कुछ नकुछ में अपने आप में महान होते तो बच्चों यह लेसन आप लोग को कम्प्रीट होता है अगर आपको पसंद आये हो तो लाइक किन सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू